जैसा कि हम लोग देख रहे हैं काफी दिनों से कि हम continue एक वीडियो लेके आते हैं डेली और उसमें हम आपको बताते हैं LED बिजनेस से संबंदे साथी जानकारी तो OC के सीरीज में एक हमने यूनिक बिजनेस किठी वीडियो अपलोड की थी जिसको आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया बहुत सारा देखा और उसके बाद अच्छा खासा रेस्पोंस भी देखने को मिला तो आप लोगों की कमेंट था उसके अंदर और कुछ क्वेरी सारी वीडियो बनाई आपने देखा भी होगा कंटीनिव यूनिक बिजनेस के जिन्दर जो भी रो मेटेरियल आता है उसकी मैं वीडियो बनाता जा रहूं उसी सीरीज में आज की वीडियो दोस्तों होने वाली है अब तक मैं जितने भी टूल्स बगैर आते हैं उन सब की म कौन सा नोनिकरांटी सेल करना है और कान सिस्टम होता है कितने तरीके बार के आज को पूरा मैं पूर दिखाता हूं बार पहले मैं आपको क्लियर कर दू यह जैसे यह PDF होती है प्राइलिस्ट हमारी तो इस प्राइलिस्ट को आप WhatsApp पर हमसे ले सकते हैं इसक्रीन पर नंबर दिये गए इन नंबर पर मुझे कॉल करेंगे करेंगे तो हम आपको इस तरीके की PDF वेजेंगे इसमें सारे रेट बगएरा लिखते होते हैं जो भी हमारी किट बगएरा होती है अगाव मैटेरियल के रेट बगएरा सारा लिखा होता है इसके अंदर तो इसे WhatsApp पर आप हमसे ले सकते हैं स्क्रीन के जो नंबर दिये गए इन उनसे रुकेश्ट करूंगा पहले यूनिक इटकी और हमारी जो पहले वीडियो मैंने अपलोड की है उन वीडियो को जाके चेक करें उसके बाद आगे की सीरीज के आपको वीडियो यह आज वाली समझ में आ जाएगी दोस्तों और जो लोग नए है वो चैनल को सब्सक्रा आपको शाक को करें आपको यह वाला करें दोस्तों और कैप मिलेगा बाली मोरी आजए पचास पीस चो आपको प्रिंटी बाडी मिलेगी couponista चैनला चैनल कोई इस तरीके से इसमें आगे देखेंगे तो इसमें लिख्था हुआ बारेवाड जेटू एसी डीसी एसी डीसी बलब का क्या मतलब होता है कि लाइट जाने के बाद चार गंटे का जो बैक अप देता है क्योंकर वो इन्वेटर की तरह काम करता है लाइट जाने के बाद भी तीन से चार गंटे का बैक अप दे देता है उसके अंदर इस तरीके से एक बैटरी लगती है इस बैटरी को लगा करके बलब बनाना होता है तो उसका रो मिटेरियल क्या क्या होता है उसके अंदर एक बॉ बॉक्स होता है चोटा सा जो आपने देखा होगा उसको कैसे बनाएंगे बदब बॉक्स को जो पैकिंग आती है इस तरीके से उसको बॉक्स की शेप कैसे देंगे उसको कैसे बनाएंगे तो इस तरीके से वो वीडियो है उसको आप देख सकते हैं तो इसमें आगे हम कवर करन कि अपिखेंगे नर्बिन और समय आप देखेंगे नरवर्ण नर्बन-ब्रण्ड यद आप चाहते हैं कि अपके नाम का हम प्रिंट करके दे तो वो भी इस पर ब्रांड बन जाएगा आपका और जो इसको पैक करने का पैकिंग बॉक्स होगा उस पर भी हम ब्रांड बनाएंगे आपका आपका सो दो सो पांच सो पी जितनी क्वांटिटी होगी उतना पैकिंग बॉक्स और उतना ही इस पर हाॉसिंग पर प्रिंट करके देंगे तो सामने देखें कि सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी तो इसके अंदर बॉडी टेКी डिफ्यूजर डीयोबी केप और यह वालड़ मارکेट के अंदर चलते पृटते कहीं भी माइक लगा कके जो लोग बेश इस्पे बोसे कैसे होंगे कि आप इसको बनाएंगे और बनाकर चार पीस का पेक्ट बना लेंगे उसका भी इसके अंदर दिया जाता है, पैकेट बनाने के लिए होट एर गन और उसकी पॉलिटिन बगएरा मैंने पिछली वीडियो में सारा एक्स्प्रेंट कर रखता है, कि किस तरीके से दस पीस की पैकिंग आपको बनानी है, तो इसमें दोस्तों क्या होता है, यह नोन गरंटी होता इसके एक पीस के रो मेटेरियल की हम बात करें, तो एक पीस का जो रो मेटेरियल है, वो आपको दस रुपए के आसपास पड़ेगा, एक्क्यूरेट रेट जानने के लिए स्क्रीन पर नमबर दिये गए हैं, इन नमबरों पर वाट्सप पर कॉल करके, वाट्सप पर जनकारी ले सकते हैं, लेटेस्ट रेट के लिए, अभी मैंने दस रुपए अप्रोक्स क्यों बताया है, क्योंकि रेट दस-पाच पैसे उपर नीचे होते रहते हैं, तो जब भी रेट कम होते हैं, तो इस प्राइलेश्ट में मन्थली अपडेट होती है, इसमें घटा दि जाते हैं, तो जो करेंट की लेटेस्ट की पीडियाफ है, तो उसको लेने के लिए वट्टर पर मैसिज करेंगे, उसमें आपको करेंट के जो एक्क्यूरेट रेट होंगे, जो करिजान टाइम पे वो आपको मिल जाएंगे, तो यह दस रुपए का बलब एक raw material पढ़ता है एक आइडिया है, तो उसके एसाब से, और यह 25 रुपए का सेल होता है, बाकी आप देख सकते हैं कि एक बलब बनाके कितना margin ले सकते हैं, और इस बलब को बनाने में कितनी time लगेगा, वो time हम इस वीडियो में cover करेंगे दोस्तों, इसी तरीके से आगे बात करेंगे, तो इ इसके अंदर, एक MCPC भी हो गई, बोडी टिक की diffuser, B22 cap और इसका packing, यह इतना raw material इसके अंदर मिलेगा, दोस्तों, इस ड्राइवर को लगाके बलब बनाते हैं, इस वाले raw material से, तो इसके अंदर minimum आप एक साल की warranty customer को दे सकते हैं, एक साल तक इसका कुछ भी खराब नहीं होन है, यह ऐसे इस material को लगाके आप बलब बनाते हैं, तो यह एक साल की warranty में आराम से आप दे सकते हैं customer को, इसमें जो minimum replacement आती है, पांस से दस परसेंट यह आपकी manufacturing क्वालिट की बज़े से replacement आएगी, तो पांस से दस परसेंट replacement आ सकती है, क्योंकर electronic item में हो सकता replacement आ सकती है, ल चलेंगे, और सो के सो आपके market में बिखेंगे, लेकिन CDC बात है, electronic item में पांस से दस परसेंट replacement हर किसी product में आती है, बाकी आगे बात करें, तो इसके अंदर मिलने वाला आपको, जैसा मैंने अभी बताया था, ACDC का inverter वालब जो backup देता है, तीन से चार गंटे का, वो इसलिए इसमें आता है driver, सामने देखेंगे तो इसके अंदर driver आएगा, तो ये वाला ACDC का driver होता है, ACDC का driver होता है, और ये होती है battery इसकी, और ये होगी MCPCB, और ये इसका होगी wire, wire को battery से driver में connect करना है, और ये B22 के, इसके अलाबर सबकी packing आती है, तो दोस्तों ये होगी जो हमारी unique business kit है, इसके अंदर raw material आता है, इसके आते हैं 50 piece, इसके 50 piece और इसके 100 piece आते हैं, टोटल 200 piece का raw material आता है दोस्तों, इसकी cost की बात करें हम, जो हमारा एक साल की warranty वाला, आपने भी कभी न कभी अपने घर के लिए बलब को खरी रहा होगा, एक साल की warranty दुकान से मिलती है, तो व आपको पढ़ेगा 35, 36, 37 रुपए के आसपास यह raw material है, 36, 37 रुपए के आसपास इसका raw material एक बलब का पढ़ेगा, raw material आपको इतने का, बाकी आप इसको market में अब जो आपके area में rate चल रहे हों, उस हिसाब से इसको बेश सकते हैं, तो इसका अच्छा का आपको profit मिल जाएग इसकी ACDC की दोस्तों बात करें, तो इसके एक पीस का raw material आज की डेट में 139 रुपए के आसपास पढ़ता है, और बाकी यह market में sale होता है, दोस्तों यह आपने कभी inverter बलब पच्छेच किया होगा तो आपको पता होगा, 400 से 455 रुपए में एक पीस मिलता है market के अंदर, एक स चाले अच्छे मेने की warranty में, तो यह minimum आप 400 रुपए का तो market में sale करी सकते हैं, तो इस हिसाब से आप idea लगा सकते हैं, कितने का raw material हो, कितने का पढ़ने वाला है, और कितने का आपका sale होगा, वो जो rate है, sale होने के वो depend करते हैं, आपके area के market, क्योंके हर छेतर में अलग-अल material आता है, वो उस raw material की आप जानकारी समझे होंगे, और आपको raw material के बादे में clear हुआ हो, किस तरीके से raw material इस kit के अंदर मिलता है, और आगे हम बात करें, तो इसको बनाना कैसे है, और इसको बनाके जलाना कैसे है, और market में कैसे sale करना है, यह सब जानकारी एक एक करके हम जावार दो